दन्यवाद स्री मनुष्टिवारी जी और दो धिन्यवाद स्वापती महोदे आपने हमें इस विसे पे बोलने का मोखा दिया मैंने कई बातें यहाँ पे सुनी हैं जिसके बाद मैं थुड़ा चिंतित हो रहा था जैसे यहाँ नशे की खिलाफ बात हो रही है लेकिन कुछ लोग अलकोहल को गलेमराइज करते हैं मेरी प्रार्थना होगी मैं जिस गाउं से आता हूँ हमने देखा है सुवापती महोदे पहले सराब का नसा लगा फिर गांजा का नसा लगा फिर हिरोईन पिने लगे असी असी बिगा खेद बिग गया और बरबादी कगार पे चले गए परिभासा क्या है ड्रग की उसमें जाना लेकिन अलकोहल को गलेमराइज ना करें ये मेरी प्रार्थना होगी हमारे किसे साथी ने कहा कि बंदरगापर तीन हजार क्याजी ड्रग्स पकड़ ली गई तो पकड़ ली गई उस पर क्यों शौक्ड है ये भी मुझे समझ में नहीं आता है हम लोग जब तुलना करते हैं पहले से आज तक की मैं अभी अभी एक जानकारी पढ़ रहा था कि 2006 से 2013 तक जब्त की गई ड्रग्स किलो ग्राम में 22,45,130 किलो थी वही 2014 से 2022 तक ये 62,60,230 किलो ग्राम पकड़ी गई सरकार के इस प्रयास को ये अपने आप में तुलना दिखा देता है 40,00,000 किलो ग्राम का अंतर है सहोपती महोदे जब की गई ड्रग्स की संख्या जहां 2006-2013 में 10,31,22,170 किलो ग्राम थी एक संख्या थी वहीं अब 24,00,000 से ज़्यादा संख्या में ड्रग्स जब की गई है हम तो धनिवाद करना चाहते हैं हम महोदे का जब उन्होंने चंडी गड़ के एक मीटिंग में जो NCB के सहयोग सिकरी मंत्राले ने किया था उसमें जो उन्होंने स्टेप उठाये थे उसका भी हमें अध्यान करना चाहिए अभी कुछी समय पहले की बात है 27-27 अक्टूबर 2022 को सूरज कुन में चिंतन सिविर हुआ ग्रह मंत्रियों का सम्मेलन था उसमें प्रदान मंत्री जीने स्वयम भाग ले करके संबोधित किया है और इसका परड़ाम आ रहा है लेकिन हमारा हमारी कोसिस यह है कि बातें बहुत हो गई अब कुछ ठोस होना चाहिए अगर नशा को हम नहीं हरा पाए तो उसका हमें अफसोस होना चाहिए ऐसी इस्थिती में कई ऐसी बातें जैसे ड्रक्स के ब्यापारियों पर कड़ा सिकनजा हो मेरा यह भी एक सुझाव है कि ब्यापारियों पर कड़ा सिकनजा हो लेकिन जो यूआ इसमें धोखिस या अनकारणों से फस गए उनसे विक्टिम जैसा यानि बीमार जैसा ही बेवार हो और उनको ठीक होने में मदद हो मैं दिल्ली का सांसद हूँ स्वापति महोदे दिल्ली में ड्रक्स और नसे क्या पराधियों को रख्षन दे रही है यहां वो पुलिस की कारवाही में भी बाधा डालते हैं और स्वयम पुलिस के लिए अपमान जनक शब्द प्रयोग करते हैं जब वो ऐसे कड़े फैसले लेती हैं वो शब्द में यहां नहीं बोलना चाहता हूं जो पुलिस के लिए प्रयोग किये हैं लेकिन इसके चिंता सदन को करनी चाहिए अध्यक जी मैं अहां मान्य ग्रिहमंतरी जी के ध्यान में लाना चाहता हूँ कि कुछ ऐसे इलाके भी हैं इस दिल्ली में जो इलीगल घुस पैठियों की बहुलता वाले हैं और वहां से ड्रक्स का बड़े अस्तर पर ब्योसाय हो रहा है और ऐसी जगर पुलिस को बड़ी तैयारी से दिर्ख कालिक योजना के साथ कारवाई करनी चाहिए कि वो ड्रक्स बेचने वालों के खिलाफ शिकायत करता था कुछ लोगों ने ऐसा भरम फलाया इस देश में मैं मुंबई के संदर्व में कुछ बातें करना चाहता हूं फिल्म उद्योग के संबंद में हमारे एकसाती हैं रवी किसंजी उन्होंने एक बार जब यहां ड्रक से खिलाब बात किया तो कुछ लोगों बीना सार को समझे हुए थाली में छेट करने जैसी बातें शुरू कर दी मैं एक मिनट में सतम करूंगा अद्यक जी मैं समझ कि मर्यादत समझ रहा हूं तो कुछ लोगों ने ऐसा भरम फलाया कि ड्रग से बॉड़ी फिटनेस होता है ज्यादा दिर काम करनी के छमता होती है तनाव खतम करने मदद करता है इन लोगों ने बड़ी खुबसूर्ती और चालांकी से देश के फिल्म कालाकारों प्रतिभाओं युवाओं को नश्ट करने के लिए एक साजिस के तहर ड्रग एडिक्ट बना दिया प्रणाम बया ही है वो प्रयास बहुत सकरात्मक हैं उनकी सराना होनी ही चाहिए लेकिन चर्चा तो उस नसे की भी होनी चाहिए सवापती मोदे लाष्ट में दो लाइन है कि जो लोग ये जानते हुए आजकल राजनितिक पार्टिया चंदा लेती हैं आधरणी अमीशाजियां बैठे कि वो चंदा किस्ते लिया जा रहा है तो ऐसी सिती में मैं इस चर्चा को बहुत सकरात्मक मानता हूं और हमारा ये मानना है कि इस चर्चा के अंत में मैं दो लाइन सिर्फ कहना चाहता हूं कि कई लोग यहां पे बहुत अच्छी अच्छी चर्चा करके बहुत अच्छा व और दूदेन